क्या आपको लोन लेने में दिक्कत आ रही है? क्या आप क्रेडिट कार्ड अप्लाई करते हैं वो रिजेक्ट हो जाता है? क्या आपको कोई ऐसा मैसेज आया है जिसके चलते कुछ बताया जा रहा है कि आपका credit score काफ़ी गिर गया है? अगर आप इन समस्याओं से झेल रहे हैं तो आज ये वीडियो खास आपके लिए है, क्योंकि यहाँ आपको ढेर सारी जानकारी मिलेगी credit score के ऊपर।
शेयर बाजार बहुत ही खतरनाक जगह है। यहाँ एक भूल ही फाइनेंशियल तबाही के लिए काफ़ी है। मैं केवल educational वीडियोस ही बनाता हूँ, मैं कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं देता हूँ। चर्चा किए गए स्टॉक उदाहरण के लिए हैं और खरीदने या बेचने की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। मेरा ये मानना है कि शेयर बाजार में निवेश किसी के कहने पर नहीं करना चाहिए, बल्कि अपने रिस्क एपेटाइट और जानकारी के हिसाब से करना चाहिए। सदा याद रखें, जिसने ली टिप उसकी हुई डिप।
शेयर बाजार में निवेश जोखिमों के अधीन है। निवेश करने से पहले सभी संबंधित दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें। हाय गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने show M K J talks for investment in Hindi में। <laughs> कैसे हैं आप भाई? आज बहुत ही इंफॉर्मेशनल वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ और आज हम बात करेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दे पर, और वो है credit score. भाई ये credit score क्या होता है? credit score जो है रिफ्लेक्ट करता है आपकी क्रेडिट क्रेडिबिलिटी का। यानी अगर आपका credit score ज़्यादा है तो इसका मतलब अगर आप कोई लोन लेते हैं या क्रेडिट कार्ड में आप पेमेंट करते हैं तो आपके पेमेंट को टाइमली करने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। और अगर आपका credit score कम है तो इसका मतलब आप डिफ़ॉल्ट कर सकते हैं। मतलब साफ है, अगर हमारा credit score ज़्यादा होगा तो हमें लोन लेने में आसानी होगी, क्रेडिट कार्ड लेने में आसानी होगी, क्योंकि हमारी क्रेडिट क्रेडिबिलिटी बहुत हाई होगी। तो इसलिए हर व्यक्ति को अपना credit score हाई रखना चाहिए। पर कभी-कभी आप देखेंगे आपको मैसेज आता है कि भाई आपका credit score गिर गया है। भाई थोड़ी बहुत गिरावट होती है टेम्परेरीली, वो ठीक हो जाती है, पर अगर आपके credit score में बड़ी गिरावट हो तो ये चिंता का विषय है। तो अब सबसे पहले हम जानते हैं कि भाई credit score गिरता किस वजह से। मैंने खास खास पॉइंट आपके लिए लिख रखे हैं। सबसे पहला होता है applying for multiple credit card और मल्टीपल लोन। यानी अगर आप एक साथ बहुत ज़्यादा क्रेडिट कार्ड अप्लाई करेंगे, बहुत ज़्यादा लोन अप्लाई करेंगे, तो ये एक डाउट पैदा करता है। यार जैसे आप किसी से एकदम चले जाएं, यार पचास हज़ार रुपये आपके चार फ्रेंड, आपने चारों को फ़ोन किया, यार पचास हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये मुझे चाहिए चाहिए चाहिए, चारों से मांग रहे हैं। तो अगर उन दोनों चारों दोस्तों के आपस में बात होगी तो वो कहेंगे ना यार कुछ तो गड़बड़ है, कुछ पंगा है। तो इसी तरह जब आप बहुत सारे क्रेडिट कार्ड या बहुत सारे लोन साइमल्टेनियसली अप्लाई करते हैं तो इसका इम्पैक्ट आपके credit score पे पड़ता है, क्योंकि जो लेंडर्स हैं वो क्रेडिट ब्यूरो से आपकी क्रेडिट इंफॉर्मेशन पुल करते हैं और एक हार्ड इंक्वायरी करते हैं, जिसका इम्पैक्ट आपके credit score पर पड़ता है। इसलिए एकदम झटके से बहुत सारे क्रेडिट कार्ड नहीं अप्लाई करने चाहिए, एक एक करके धीरे धीरे हौले हौले ज़रूरत के साथ, समय के साथ आपको लोन लेना चाहिए जितनी ज़रूरत है, और क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने चाहिए समय के साथ। मतलब बहुत ज़्यादा एकदम उसमें पैनिक जैसा माहौल नहीं करना चाहिए। इसके अलावा दूसरा बड़ा कारण होता है, बड़ा कारण होता है credit score ख़राब होने का, वो होता है कि अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड की ईएमआई या लोन की ईएमआई को मिस करते हैं, बार बार लेट पे करते हैं, एक आध बार लेट पर पे करेंगे तो आपका credit score टेम्परेरीली गिरेगा पर ठीक हो जाएगा। पर आप फ्रीक्वेंटली मिस भी करते हैं, फ्रीक्वेंटली डिले भी करते हैं, और आप मतलब एक तरीके से जिनसे आपने लोन लिया उनके कॉल्स आ रहे हैं, आप उनको रिप्लाई नहीं करते, मतलब नाना प्रकार से आप शो करते हैं कि कहीं ना कोई कुछ गड़बड़ है, आपकी फाइनेंशियल स्ट्रेंथ ठीक नहीं है, तो उसका एक बुरा इम्पैक्ट आपके credit score पर पड़ता है। इसलिए सदा ठीक credit score को ठीक रखने के लिए आपको अपनी सभी ई एम आईज़ की पेमेंट टाइमली करनी चाहिए और क्रेडिट कार्ड का भुगतान भी जो ड्यू डेट होती है उससे पहले कर देना चाहिए ताकि पंगा ना हो। तीसरा एक कारण देखने में आया कि जब कोई व्यक्ति अपने सभी क्रेडिट कार्ड्स की मैक्सिमम लिमिट्स को यूज़ करता रहता है साइमल्टेनियसली, तो ये भी एक डाउट पैदा करती है, जिससे आ, जिसका असर, मतलब मैं कहूँगा बैड असर, बुरा असर आपके credit score पर पड़ता है। क्योंकि आप खुद सोचिए ना, आपके पास चार क्रेडिट कार्ड है और सभी में तीन तीन लाख की लिमिट, आप सभी की तीन तीन लाख पूरी लिमिट यूज़ कर रहे हैं, इसका मतलब ये है ना कि आप अपनी क्रेडिट को फुल्ली एग्जॉस्ट कर रहे हैं, तो ये एक अच्छा मतलब इंडिकेशन नहीं होता। इसलिए आपको क्रेडिट लिमिट उतनी ही यूज़ करनी चाहिए जितनी ज़रूरी है। और अगर आपको इस बैंक में सरप्लस पैसे पड़े हैं, अगर आपने कोई क्रेडिट लिमिट यूज़ की तो उसको फटाफट पे कर दें, आप उसको कम रखें। जैसे मेरा एक हाउसिंग लोन है, मैं क्या करता हूँ, मेरे पास एक्स्ट्रा पैसे होते हैं हाउसिंग लोन अकाउंट में डाल देता हूँ, मेरा लोन कम हो जाता है। तो ऑलवेज मेरा लोन जो होता है, जितना मेरा लोन है वो पहले से प्रीपेड होता है, उसका मेजोरिटी पोर्शन। तो ये एक अच्छा संकेत है भाई, इस व्यक्ति के पास सफिशिएंट फंड होते हैं, ये तो अपनी ईएमआई एडवांस में जमा करा देता है, उसको एक ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी मिल जाती है कि आपको अगर पैसे नहीं चाहिए तो आप जमा करा दो, आपका लोन कम हो जाएगा, लोन पे इंटरेस्ट भी कम लगेगा, तो ये गुड साइन है। लेकिन अगर आप पेमेंट मिस कर रहे हैं, डिले कर रहे हैं, और तो ये फिर वो अच्छा नहीं है, और मैक्सिमम लिमिट पे चल रहे हैं सभी क्रेडिट कार्ड की, तो वो भी कोई अच्छी चीज़, अच्छा संकेत नहीं है, उससे आपके क्रेडिट कार्ड के स्कोर पर बुरा असर पड़ता है। और एक और रीज़न होता है, वो ये होता है कि आप अपना क्रेडिट कार्ड क्लोज कर रहे हैं। तो इसको ये समझिए ना, आपके चार क्रेडिट कार्ड हैं और सब पे आपको ढाई ढाई लाख की लिमिट है, टोटल लिमिट आपकी दस लाख होगी और आपने जो है यूज़ करी हुई है, अपनी जो क्रेडिट लिमिट यूज़ की हुई है वो करी है पाँच लाख, तो फिफ्टी परसेंट यूज़ की है। अगर इसमें से आप दो क्रेडिट कार्ड बंद कर देते हैं तो आपकी क्रेडिट कार्ड की लिमिट भी ढाई ढाई लाख के हिसाब से दो की पाँच लाख हो जाएगी और आप यूज़ भी पाँच लाख कर रहे हैं तो आप हंड्रेड परसेंट यूज़ कर रहे हैं। यानी जब आप क्रेडिट कार्ड को क्लोज करते हैं तो आपकी जो यूटिलाइजेशन लिमिट इन परसेंटेज है वो बढ़ जाती है, जिसका एडवर्स इंपैक्ट आपके credit score पर आता है। और दूसरा, जिस क्रेडिट कार्ड को आप बंद कर रहे हैं उसकी Credit History नहीं बन पाती ना लंबी। और मेरे कितने सारे क्रेडिट कार्ड है, बड़ी लिमिट है, मैं यूज़ ही नहीं करता कभी। बस अब जैसे मैं घूमने जा रहा था तो उसके लिए मैंने क्रेडिट कार्ड में पेमेंट कर दी बड़ी वाली, तो वो आप जब कभी कभार यूज़ करते हैं और लिमिट यूज़ करते हैं कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका फिर यूटिलाइजेशन हर समय हाई रहेगा तो वो ठीक नहीं है ना। उससे आप क्रेडिट कार्ड जब क्लोज करते हैं आपका परसेंटेज यूटिलाइजेशन बढ़ जाता है, जिसका एडवर्स इंपैक्ट पड़ता है। इसके अलावा कभी कभी कोई फ्रॉड की वजह से या कोई इनएक्यूरेट क्या होता है इन्फॉर्मेशन आपकी क्रेडिट रिपोर्ट में चढ़ जाती है। जैसे आपने टाइमली पेमेंट की है पर किसी कारणवश आपकी क्रेडिट कार्ड में लिखा रहा है कि आपने अपनी ई एम आईज को मिस किया, टाइमली पे नहीं किया, या आपने उनको पे कर दिया, वो लिखा आ रहा है कि भाई ये तो अनपेड है। तो अगर इस तरह की कोई क्रेडिट कार्ड में इंफॉर्मेशन, कोई आपने लोन लिया नहीं है और उसकी क्रेडिट कार्ड उसकी लोन लिया भी नहीं है, वो वहाँ पे एंटर्ड है और वो पे भी नहीं हो रहा, जबकि आपका वो लोन ही नहीं है। तो इसलिए आपको अपनी जो है ना credit score को समय समय पर चेक करते रहना चाहिए और अगर आपको उसमें कोई मिस्टेक, कोई इनएक्यूरेसी नज़र आए तो जल्द से जल्द उसको ठीक करा लेना चाहिए। तो मेरा ख्याल आपको अब credit score का पूरा ए टू जेड सब कुछ समझ में आ गया होगा। अब बेटा अंत में मैं यही कहूंगा कि अच्छा credit score बनाते रहिए और अपना फ्री credit score आप पा सकते हैं। कहां से? Paisabazaar.com से। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, समय नष्ट मत करिए, paisabazaar.com पे जाएं और अपना फ्री credit score प्राप्त करें।